Good morning to all of you. आज का टॉपिक है Aquifer. Aquifer के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। Aquifer आपका जोन ऑफ सैचुरेशन के अंदर आता है। Aquifer क्या करता है कि जोन ऑफ सैचुरेशन में आपको मालूम है कि सैचुरेटेड चीज़ वही होती है जिसमें वाटर हो, तो उसमें वाटर प्रेजेंट होता है। तो Aquifer क्या करता है, वाटर को स्टोर करता है और ट्रांसफ़र करता है। तो यहाँ लिखा गया है aquifer store water and transmit water both. इसकी दो, दोनों प्रॉपर्टी होती है, स्टोर करना और ट्रांसफ़र करना। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, सैंड एंड ग्रेवल। सैंड और ग्रेवल इसके एग्जाम्पल हो गए। ये दो तरह का होता है, अनकन्फाइंड और कन्फाइंड। अनकन्फाइंड क्या होता है, अनकन्फाइंड आपका Aquifer, इससे पहले एक डायग्राम बना है, उसको आप लोग देख लीजिए। डायग्राम में क्या दिखाया गया है कि ये क्या है, ये आपका वाटर टेबल है और इसमें क्या है, ये दो लेयर हैं वो इम्परवियस लेयर हैं। इनको, इनका नाम दिखाया गया होगा आपको, ये इम्परवियस लेयर हैं, ठीक है, ये दोनों इम्परवियस लेयर हैं। इनमें क्या है कि वाटर नहीं होता है इम्परवियस लेयर में, और परवी, इम्परवियस लेयर के बीच के को हम लोग कहते हैं कन्फाइंड Aquifer. दो इम्परवियस लेयर के बीच को कहते हैं कन्फाइंड Aquifer, और इम्परवियस लेयर और वाटर टेबल उसके बीच को हम कहते हैं अनकन्फाइंड Aquifer. इसमें आपको दिखाया यही गया है, <clears throat> an aquifer which has free water surface is called unconfined aquifer और वाटर टेबल Aquifer और फ्री Aquifer और फेरेटिक Aquifer. ठीक है, इसके कई सारे नाम हैं, तो आप लोग को बेसिकली यही देखना है कि अनकन्फाइंड में कौन-कौन सी चीज़ें हैं। है क्या है, वाटर टेबल और, अ, इम्परवियस लेयर के बीच की डिस्टेंस है आपका अनकन्फाइंड Aquifer. इसके बाद आता है आपका कन्फाइंड। कन्फाइंड अभी आपने बताया कि confined aquifer which is in between the two impervious layers such as aquicludes और Aquifuge. तो दो इम्परवियस लेयर के बीच को हम लोग कहते हैं, दो इम्परवियस लेयर ये दोनों हो गए, इनके बीच को हम लोग, अ, कहेंगे कन्फाइंड Aquifer. आगे आता है एक्विटार्ड्स। एक्विटार्ड्स क्या होता है, it is same as aquifer, ये एक सेम होता है Aquifer की तरह, बट इसकी इफिशियंसी क्या होती है, कम होती है। Its efficiency as compare to aquifer is less because of its less permeable, क्योंकि Aquifer आपका क्या होता है, वो ज़्यादा, अ, परमिएबल होता है। Aquitard आपकी उसकी परमिएबिलिटी कम होती है, और उसका जो एग्जाम्पल है वो क्या है, सैंडी क्ले। सैंडी क्ले इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल कौन सा था, सैंड एंड ग्रेवल। Aquifer का क्या है, सैंड एंड ग्रेवल है। इसका क्या है, सैंडी क्ले है। एक्विक्लूड्स आता है आगे। एक्विक्लूड्स क्या होता है, इसमें परमिएबिलिटी नहीं होती है, ये इम्परमिएबल होता है, लेकिन पोरोसिटी इसमें हाई होती है।
ये आपका क्या होता है, पोरस होता है, इसकी पोरोसिटी हाई होती है लेकिन इम्परमिएबल होता है। एक्विक्लूड्स, Aquifuge आता है आगे। एक्यू, इसका एग्जाम्पल क्या है, एक्विक्लूड्स का क्ले है, ठीक है। Aquifuge है क्या आपका, it is a geological formation which is neither porous nor permeable. Neither porous nor मतलब ना इसमें परमिबिलिटी होती है ना ये पोरस होता है। इसका मतलब ये रॉक समझ सकते हो, इसका कॉम्पैक्टेड रॉक इसका क्या है, परफेक्ट एग्जाम्पल है। इसके बाद आता है Perched Aquifer. पर्च Aquifer क्या कहता है कि जैसे आप लोग देख रहे थे अभी इस पिछले डायग्राम में, यहाँ क्या है कि इम्परवियस लेयर है, उसके बाद वाटर स्टेटा है, वाटर टेबल है, ठीक है। उसके बाद ये आपका ग्राउंड लेवल है, ये आपका ग्रह है, सबसे ऊपर टॉप पे ग्राउंड लेवल है। तो वाटर टेबल और ग्राउंड लेवल के बीच में क्या होता है, पर्च Aquifer पाया जाता है। जैसे कि हम लोग देख सकते हैं इस डायग्राम से, ये आपका क्या है, जनरल वाटर टेबल है, ये आपका जनरल वाटर टेबल है, ये आपका क्या है, ग्राउंड वाटर, ग्राउंड लेवल है, ये आपका ग्राउंड लेवल है, ये जनरल वाटर टेबल है। इनमें क्या है, ये इम्परवियस लेयर है, ये लेयर आपकी क्या है, इम्परवियस है। इसमें ये वाटर टेबल, इस पे जो, इसमें जो पानी इकट्ठा होगा उसका जो वाटर टेबल होगा उसको हम लोग Perched वाटर टेबल कहते हैं। इसका काम कैसे होता है उसको भी देख लीजिए। Sometimes a lens और localised patch of impervious strata can occur inside a unconfined aquifer. ये किसमें पाया जा सकता है, अनकन्फाइंड में पाएगा, क्योंकि इम्परवियस लेयर और वाटर टेबल के बीच में क्या होता है, अनकन्फाइंड Aquifer पाया होता है, उसी में पाया जा सकता है ये इम्परवियस स्टेटा। ये स्टेटा कैसा है, इम्परवियस है। It retain a water table above general water table. हाँ, इसका जो जनरल वाटर टेबल है इससे एबव है ये, आप देख भी रहे हो। This yield is very small, क्योंकि इसमें क्या है कि इम्परवियस लेयर है ये, तो इसमें पानी जो भी होगा वो बहुत कम होगा, तो यील्डिंग इसकी क्या होगी, कम होगी। कभी-कभी क्या होता है, आप यहाँ से बोर करते हो, मतलब आज कम उसमें जब बोरिंग के टाइम में अगर आपको जल्दी पानी मिल गया तो वो कंफ्यूजिंग हो जाता है कि आपका Perched Aquifer है या जनरल वाटर टेबल है या Perched वाटर टेबल है, उसमें कंफ्यूजन हो जाती है। तो इसकी यील्डिंग कम होती है क्योंकि पानी कम है तो यील्ड कम होगा इसका। तो perched water table is often confused with a general water table while boring. इसका ये बताया यही गया है कि बोरिंग के टाइम में ये कंफ्यूजन कर सकता है। इसके बाद आता है प्रॉपर्टीज़ ऑफ Aquifer. इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या करती है, पोरोसिटी क्या होता है, पोरोसिटी आपका होता है volume of voids upon total volume, V V upon V. तो पोरस होना चाहिए आपका ये Aquifer. और इसमें क्या होता है, स्पेसिफिक यील्ड और स्पेसिफिक रिटेंशन। स्पेसिफिक यील्ड क्या है, it is ratio of volume of water that after saturation is drain under the influence of gravity to the volume of rock और पोरस मीडियम। इसका लिखा तो बहुत कुछ है, इसमें समझना केवल इतना है कि पानी का जो पोरोसिटी की बात हो रही है, इधर Aquifer की बात हो रही है, तो ये पानी को स्टोर करता है और पानी को ट्रांसफ़र करता है। तो स्टोर और ट्रांसफ़र करते समय ये इसमें क्या होता है कि जब ट्रांसफ़र होगा पानी तो एक जगह से दूसरी जगह जाएगा, तो उसमें क्या होता है, जैसे देखिए कोई कोई एक तालाब है, वहाँ क्या होगा, पानी इकट्ठा होता है, पानी रहता है, वो पानी धीरे धीरे नीचे परकोलेट होकर किसी छोटे गड्ढे में अगर चला गया है, किसी छोटे गड्ढे में चला गया तो क्या होगा, उसका छोटा जो वाला जो गड्ढा है उसमें पानी राइज होगा, उसका वाटर टेबल बढ़ेगा, वो वाटर टेबल बढ़ गया और ये तालाब का जो पानी है उसका वाटर टेबल डाउन हुआ। तो यहाँ से जितना ड्रेन हुआ है, जितना ड्रेन हुआ है वो ये देखिए, it is the ratio of volume of water that after saturation is drain under the influence of gravity से ही फ्लो हो रहा है ना, ग्रेविटी से ही तो वो पानी ऊपर से अगर अप स्ट्रीम पे है और डाउन स्ट्रीम पे है तो क्या होगा, पानी नीचे से ग्रेविटी के थ्रू क्या होगा, परकोलेट होगा। जितना ड्रेन हुआ है वो अपॉन टोटल वॉल्यूम इसका, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ पोरस मीडियम। और रिटेंशन क्या होता है, it is the ratio of volume of water retain against the force of gravity. तो उसमें अब तालाब में कितना पानी बचा है, रिटेन कितना हुआ है, बचा है कितना, तो ये भी under against the force of action of gravity, ठीक है, ये ग्रेविटी के अगेंस्ट होता है और ये क्या होता है, influence under the influence of gravity. दोनों चीज़ें अलग अलग हैं उसको। अब इसमें एक रिलेशन आता है जिसको हम लोग ये दिखाएं, N equals to S Y plus S R. S Y क्या है आपका, स्पेसिफिक यील्ड है, एस आर क्या है, रिटेंशन है, एन क्या है आपका, पोरोसिटी। तो porosity equals to specific yield plus specific retention, ठीक है। ये एक कुछ आपको रिलेशन दिया गया है, ये रिलेशन काम आता है।